Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 9.4 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। 8 का सिक्स्थ पार्ट करेंगे इस वीडियो के अंदर। सिक्स्थ पार्ट के अंदर शो करना है area of C Y X E, C Y X E इसका एरिया बराबर है ए सी एफ जी के, ए सी एफ जी के। अब ये पार्ट प्रूफ करने के लिए इसमें हम पार्ट नंबर 5 की हेल्प लेंगे। पार्ट 5 में हमने क्या शो किया है कि जो सी वाई एक्स ही है ये ट्वाइस एरिया एफ सी बी के है। सी वाई एक्स ही हमारा यहाँ भी है, ये हमने twice of area F C B show किया हुआ है पार्ट नंबर 5 के अंदर। अब यहाँ पे ये जो ए सी एफ जी है, अगर इस ए सी एफ जी को भी मैं इसी के बराबर शो कर देता हूँ twice of area F C B के, तो फिर ये दोनों के दोनों किसी सेम चीज के बराबर हो जाएंगे, तो फिर ये आपस में भी बराबर हो जाएंगे। तो यहीं पे मेरे को यही काम करना है, मेरा टारगेट यही होगा कि ए सी एफ जी को मैं twice of area F C B show कर देता हूं। तो इसकी शुरुआत करते हैं। फिगर में देखिए, फिगर के अंदर ये दोनों चीजें आपको दिखाई देंगी। ए सी एफ जी को देखिए पहले, ए सी एफ जी ये एक स्क्वायर है और F C B, F C B ये एक ट्रायंगल है। ये स्क्वायर और ये ट्रायंगल, इन दोनों के अंदर ये जो सी एफ साइड है ना, ये कॉमन है, यानी ये कॉमन बेस हो गया। और ये दोनों स्क्वायर भी और ट्रायंगल भी ये सेम पैरेलल लाइंस के बीच में भी लाई करते हैं। ये क्योंकि 90 डिग्री का एंगल होगा और ये 90 डिग्री का एंगल होगा क्योंकि एक स्क्वायर है, तो ये जो साइड है सी एफ और ये जो बी जी है, ये लाइंस आपस में पैरेलल होंगी। तो यहाँ हमारी थ्योरम लग जाएगी कि ट्रायंगल और पैरेललोग्राम, स्क्वायर को पैरेललोग्राम बोल सकते हैं। कोई ट्रायंगल और कोई पैरेललोग्राम जब सेम बेस पे होता है और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में होता है तो ट्रायंगल का एरिया उस पैरेललोग्राम के एरिया का हाफ होता है। यहीं से हम इसके लिखने की शुरुआत करेंगे। तो डायरेक्ट रिजल्ट लिखता हूं मैं पहले और साइड में ब्रैकेट में उसका रीजन लिख देंगे। तो F C B, area of F C B ये बराबर हो जाएगा half of area A C F G के। और रीजन इसका हम लिखते हैं यहाँ पे कि ये दोनों सेम बेस पर लाई करते हैं और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करते हैं। तो triangle F C B and parallelogram A C F G Both lie on the same base, और सेम बेस है यहाँ पे CF, and between same parallel lines, same parallel lines हैं CF और BG, CF and BG। तो इस रीजन की वजह से, इस थ्योरम की वजह से FCB का area half of area ACFG हो गया। अब यहाँ पे ये हाफ की फॉर्म में है, इस 2 को जब मैं इस तरफ ले जाऊंगा तो ये ट्वाइस ऑफ एरिया FCB हो जाएगा, यहाँ डिवाइड में है ना तो यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twice of area FCB is equal to, यहाँ पे सिर्फ एरिया ऑफ ACFG ये बच जाएगा। अब इस रिजल्ट को मैं नंबर 1 रख देता हूं। तो ये काम मैंने यहां पे कर दिया है, ACFG को मैंने ट्वाइस एरिया FCB show कर दिया है। अब दूसरी चीज हम इसमें ये लिख देंगे कि ये जो ट्वाइस एरिया FCB है ये CYXE के भी बराबर है, तो इसे ऑल्सो करके लिख देंगे, also twice of area FCB ये बराबर CYXE के भी है, एरिया ऑफ CYXE, इसे नंबर 2 रख देंगे। अब 1 और 2 को जब आप कंपेयर करोगे तो आप देखोगे ACFG और CYXE ये दोनों के दोनों ट्वाइस एरिया FCB के बराबर है। लेफ्ट साइड इनकी जो है बराबर है तो राइट भी बराबर होगी, तो देयरफॉर फ्रॉम 1 एंड 2 हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो देयरफॉर फ्रॉम 1 एंड 2 हम लिख सकते हैं कि एरिया ऑफ CYXE, ये मैं पहले लिख रहा हूं क्योंकि ये रिजल्ट में हमें पहले लिखा हुआ है, CYXE बराबर हो जाएगा एरिया ऑफ ACFG के। बस यही हमको इसके अंदर शो करना था, तो हैंस प्रूव। पार्ट खत्म। नेक्स्ट पार्ट के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।